हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज की इस नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कृषि विभाग वैकेंसी 2023 के बारे में। जी हाँ दोस्तों, बिहार कृषि विभाग में बहुत ही शानदार वैकेंसी निकाली गई है और बड़े पैमाने पर भर्ती निकाली गई है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको पूरा notification से लेकर और एक लाइव फॉर्म फिल करके आपको पूरा बताने वाला हूँ। तो आप वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से लेकर अंत तक देखिए, ताकि आपको फॉर्म फिलअप करते समय आपको कोई भी मिस्टेक ना हो। सबसे पहले दोस्तों आपको इस वेबसाइट पर आ जाना है, जो देख सकते हैं state dot Bihar dot G O V dot in है। इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, वहां से भी डायरेक्ट आप इस पेज पे आ सकते हैं। यहाँ आने के बाद से दोस्तों आप यहाँ लेटेस्ट न्यूज का ऑप्शन नीचे देख सकते हैं, लिखा है requirement for ATM BTM steno accountant. इस वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। इसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। आने के बाद से दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं requirement for ATM BTM steno accountant लिखा है। यहाँ पे नीचे दिया है रिक्वायरमेंट, गाइडलाइन, ऑनलाइन अप्लाई और लॉगिन। तो सबसे पहले चलिए पहले आप गाइडलाइन आपको डाउनलोड करके कुछ इंपॉर्टेंट आपको नोटिस उसमें दिखा देता हूँ। आप यहाँ पर गाइडलाइन पढ़ने के लिए यहाँ पे गाइडलाइन वाले पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ आने के बाद आप दोस्तों देख सकते हैं लिखा है कृषि विभाग बिहार पटना। यहाँ देख सकते हैं बिहार कृषि प्रबंध या प्रसार प्रशिक्षण संस्थान बामेती बिहार पटना के तहत जो है ये वैकेंसी निकाली गई है। यहाँ पे कुछ नियमावली दिया हुआ है, नियोजन हेतु नियमावली आप देख सकते हैं। इसमें नीचे आएंगे तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि आवेदन पत्र का आमंत्रण दिया हुआ है। यहाँ पे क्रम संख्या, पद का नाम, रिक्ति, शैक्षणिक योग्यता, अनुभव, उम्र सीमा, वेतन सारी कुछ दिया हुआ है। देखिए प्रखंड स्तरीय बहाली है तीन ठो यहाँ पे दिया है प्रखंड तकनीकी प्रबंधक यानी बीटीएम, इसको इंग्लिश में कहेंगे बीटीएम, ब्लॉक टेक्निकल मैनेजर इसका फुल नेम होता है। इसमें दो सौ अट्ठासी पदों पर बहाली निकाली गई है और इसकी योग्यता का मांगी जा रही है कृषि उद्यान, कृषि अभियंत्रण, वानिकी, पशु चिकित्सा एवं पशु विज्ञान, मत्स्यिकी, गव्य प्रौद्योगिकी विषय में स्नातक की डिग्री। जी हाँ दोस्तों, आपको जो इस सब्जेक्ट दिया इस सब्जेक्ट में आपको ग्रेजुएट होना तभी आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। इसमें अनुभव की भी मांग की गई है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर कार्य अनुभव दिया है। भारत राज्य सरकार के अधीन सरकारी संस्थानों संगठनों में आपको स्नातक अगर आप किए हैं तो आपको तीन वर्ष के अनुभव चाहिए। अगर आप पीजी यानी पोस्ट ग्रेजुएट अगर किए हुए हैं तो आपको दो वर्ष का अनुभव चाहिए। इसका अधिकतम उम्र प्रकाशन की तिथि जो सैंतीस वर्ष दिया गया और इसकी सैलरी यहाँ पे देख सकते हैं काफी अच्छी सैलरी है, तीस हजार रुपया पर मंथ जो है इसकी सैलरी होने वाली है। दूसरी वैकेंसी जो है सहायक तकनीकी प्रबंधक, जो एटीएम होता है, एटीएम जिसको बोलते हैं सहायक तकनीकी प्रबंधक, असिस्टेंट टेक्निकल मैनेजर। इसमें जो है पाँच सौ सतासी पदों पर बहाली निकाली गई है। इसका भी यहाँ पे आप क्वालिफिकेशन देख सकते हैं, कृषि उद्यान ये सब दिया हुआ है। इसमें आपको स्नातक होना चाहिए। दोस्तों इसमें सबसे बड़ी बात क्या है कि एटीएम के लिए जो है सहायक तकनीकी प्रबंधक के लिए इसमें कोई भी आपको अनुभव की आवश्यकता नहीं है। अगर आप सिर्फ कृषि उद्यान, कृषि अभियंत्रण, वानिकी, पशु चिकित्सा, पशु विज्ञान से अगर आपने स्नातक किया हुआ है, ग्रेजुएट किया हुआ है तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। इसका भी उम्र सीमा यहाँ आप देख सकते हैं कि चौंतीस वर्ष दिया हुआ है और इसकी सैलरी जो है स्टार्टिंग में आपको पच्चीस हजार रुपया पर मंथ होने वाली है। तीसरी वैकेंसी की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं लेखापाल यानी अकाउंटेंट की जो बहाली है प्रखंड स्तर पे, उसमें 160 पदों पे बहाली निकाली गई है और इसका क्वालिफिकेशन बी कॉम मांगा गया है। बी कॉम है तो आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल है। इसमें भी एक्सपीरियंस की आवश्यकता है अकाउंटेंट में। यहाँ पे दिया गया है, आप बड़ी केयरफुली इसको पढ़ लेंगे। यहाँ पे बहुत सारे दिया है, भारत राज्य सरकार के अधीन सरकारी संस्थानों, संगठनों, वित्त पोषित इतने सारे माने विभागों में आपको तीन वर्ष का न्यूनतम कार्य अनुभव यानी एक्सपीरियंस होना चाहिए। इसमें भी उम्र सीमा सैंतीस वर्ष दिया है और इसकी सैलरी यहाँ पे दिया हुआ है बाईस हज़ार रुपये पर मंथ। जो तीन बहाली ऊपर मैंने दोस्तों ये बताई, ये ब्लॉक लेवल की बहाली थी प्रखंड स्तरीय, और एक जिला स्तरीय भी बहाली यहाँ पे निकाली गई है। देख सकते हैं आशुलिपिक सह लिपिक, इसके लिए भी छह पदों पे बहाली निकाली गई है। इसमें स्नातक आपको चाहिए और आशुलिपि का प्रमाण पत्र तथा कंप्यूटर में छह माह का डिप्लोमा, यानी आपको डीसीए कम से कम होना चाहिए। इसमें भी दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ कार्य अनुभव की मांग की गई है। आप देख सकते हैं न्यूनतम तीन वर्ष का आपको एक्सपीरियंस चाहिए। सैंतीस वर्ष इसका भी उम्र सीमा है विज्ञापन की तिथि तक, और बाईस हजार पाँच सौ रुपये पर मंथ इसकी सैलरी है। अब नीचे दोस्तों यहाँ पे दिया है जिलावार, पदवार और कोटिवार रिक्त पदों की संख्या की विवरणी अनुलग्नक एक के रूप में संलग्न है। दोस्तों यहाँ पे दिया गया है कि अभ्यर्थी भारत का नागरिक हो, बिहार के बाहर के अन्य राज्यों के अभ्यर्थी को आरक्षण का लाभ देय नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, अगर ये ऑल इंडिया कहीं के भी लोग इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, लेकिन जो आरक्षण होता है कैटेगरी वाइज वो अदर स्टेट के लोगों को नहीं मिलेगा, वो सिर्फ बिहार के लोगों को मिलेगा। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं उम्र सीमा दिया गया, आरक्षण दिया गया, इसका पीडीएफ का मैंने लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। आपको यहाँ पे बताया कि होम पेज पे आएंगे तो यहाँ पे गाइडलाइन दिया है, वहाँ से आप डाउनलोड करके सारी नोटिफिकेशन को केयरफुली आप रीड कर लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दिया है पंद्रह अप्रैल 2023 तक इसका फॉर्म फिलअप करने का लास्ट डेट है। यहाँ पे draft list short listed candidate अठारह अप्रैल को होगा। यहाँ पे सारी चीजें कब कब चीजें कौन सी चीजें कब होगी, सारी चीजें यहाँ पे आपको दी गई है, तो आप यहाँ से इसको डीपली पढ़ लेंगे। चलिए मैं अब आपको क्या करता हूँ, आगे एक लाइव फॉर्म फिल करके आपको बता देता हूँ, यानी एक एक करके मैं चीजें बताऊंगा तो सारी बहुत लंबी वीडियो हो जाएंगी। तो चलिए मैं आपको एक लाइव फॉर्म फिल करके बताता हूँ। सबसे पहले आपको यहाँ पे होम पेज वाले पे आ जाना है, इसका भी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है। यहाँ आने के बाद से आप देख सकते हैं यहाँ पे दिया है ऑनलाइन अप्लाई, इस वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ आने के बाद से दोस्तों यहाँ पे तीन ऑप्शन दिया हुआ है, डेमोग्राफिक प्लस ओटीपी, यानी आपके आधार कार्ड से आप मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है तो आप इस वाले ऑप्शन पे जाएंगे। अगर रजिस्टर्ड आधार कार्ड से मोबाइल नंबर नहीं है तो यहाँ डेमोग्राफिक पर प्लस बायो ऑथेंटिकेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। और तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है आयरिस, जो आंख का होता है, आंख वाला, उससे। तो सबसे पहले अगर आपका आधार कार्ड लिंक है मोबाइल से तो आप यहाँ डेमोग्राफी प्लस ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते हैं आपको यहाँ पे आधार नंबर डालने को बोलेगा और यहाँ पे आधार नंबर और यहाँ पे आधार पे जैसा नाम है वैसा आपको नाम डालना है। नाम डालने के बाद से ऑथेंटिकेट करेंगे, आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा। जैसे ही ऑथेंटिकेट करेंगे देखिए आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी चला जाएगा। आपके मोबाइल नंबर के यहाँ पर चार लास्ट डिजिट भी शो होगा। आप ओटीपी चला गया, आप ओटीपी यहाँ पे डाल के चलिए मेरा आ गया है, मैं डाल लेता हूँ। ओटीपी डाल के आपको वैलिडेट ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही वैलिडेट करेंगे दोस्तों, आप यहाँ देख सकते हैं लिख रहा है आधार ऑथेंटिकेशन डन और यहाँ रजिस्ट्रेशन पेज ओपन होके आ जाएगा। अब यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है लेवल, आप यानी ब्लॉक लेवल की वैकेंसी के लिए फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं या जिला स्तरीय। जिला स्तरीय में दोस्तों आपको एक ही पद देखने को मिलेगा जो आपको मैंने स्टार्टिंग में ही बताया, आशु लिपिक सह लिपिक का। और अगर आप यहाँ पे प्रखंड स्तरीय आप करते हैं तो आपको तीन पद देखने को मिलेंगे। तीन पद में कौन कौन है, एटीएम, बीटीएम और लेखापाल का। तो आप जिस भी पद के लिए फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं उस वाले ऑप्शन पे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद से यहाँ पे आपको फादर नेम डालना है, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ चूज कर लेना है। यहाँ पे पूछ रहा है कि डोमिसाइल ऑफ बिहार, क्या बिहार के निवासी हैं, अगर है तो यस करेंगे, अदरवाइज इसको नो करेंगे। यहाँ पूछ रहा है कि फिजिकली हैंडीकेप्ड, अगर आप विकलांग हैं तो यस करेंगे, अगर नहीं है तो इसको अनटिक ही रहने देंगे। उसके बाद से आपको यहाँ पे जेंडर ले लेना है। जेंडर लेने के बाद से आपको कैटेगरी ले लेना है, जनरल है, एबीसी है, बीसी है, एसटी है, एससी है, जो भी होंगे अपना ले लेंगे। ईमेल आईडी डालेंगे, मोबाइल नंबर डालेंगे और पासवर्ड अपने हिसाब से आप कुछ भी बना लेंगे। पासवर्ड बना लेने के बाद से दोस्तों आपको क्या करना है, नीचे आप मिला लेंगे, सारी चीज़ अच्छे से डाल लेंगे, क्योंकि रजिस्ट्रेशन हो जाने के बाद इसमें कुछ भी आप एडिट नहीं कर सकते हैं। तो आप सारी चीज़ें अपना mobile number, father name, date of birth, email ID, सारी चीज़ अच्छे से मिला लेंगे, कर लेंगे। उसके बाद से यहाँ पे कैप्चा कोड डाल के रजिस्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। सबमिट करते हैं दोस्तों, आप देख सकते हैं कि यदि दे रहा है यहाँ पे you are registered successfully, आपका यूजर आईडी और पासवर्ड यहाँ पे आप जो भी बनाए थे वो पे शो होने लगेगा। इसको आप नोट करके रख लेंगे या प्रिंट आउट ले लेंगे। उसके बाद से आप दोस्तों क्लिक here to continue वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपको जो यूजर आईडी और पासवर्ड यहाँ पे आप जो बनाए थे वो डाल के कैप्चा कोड डाल के आपको लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों लॉगिन करेंगे, आप देखिए आपके सामने ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे देख सकते हैं आपका नाम यहाँ पे शो होगा और यहाँ पे दोस्तों छह स्टेप में आपको फॉर्म को फिलअप करना है। बेसिक इन्फॉर्मेशन देखिए मैंने भर दिया, यानी रजिस्ट्रेशन कर दिया तो यहाँ पे ग्रीन हो गया है। और वैसे ही आपको personal detail, educational qualification, experience, photo, signature और लास्ट में आपको फाइनलाइज करना है। तो चलिए मैं आपको यहाँ पे पर्सनल डिटेल डाल के दिखाता हूँ। पर्सनल डिटेल वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। पर्सनल डिटेल पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे आपको मदर नेम डाल देना है। नीचे आपको आएंगे, यहाँ पे आपको एड्रेस, कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस डाल देंगे। इसके बाद से यहाँ पे पिन कोड डालेंगे। यहाँ पे अगर परमानेंट एड्रेस और कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम है तो यहाँ पे सेम एज एबव वाले ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक कर देंगे, सेम सेम कॉपी हो जाएगा। उसके बाद से दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं आपको क्या करना है, होम डिस्ट्रिक्ट अपना ले लेना है। आपको जो भी होगा आपका होम डिस्ट्रिक्ट वो ले लेंगे। उसके बाद से होम ब्लॉक आपको उसके अकॉर्डिंग उस जिला में जो जो भी ब्लॉक होंगे यहाँ पे ओपन हो जाएंगे। उसके बाद से यहाँ पे दे रहा है कि चूज डिस्ट्रिक्ट, आप यानी दोस्तों यहाँ पे चूज डिस्ट्रिक्ट का मतलब ये हुआ कि आप यहाँ पे दो डिस्ट्रिक्ट का नाम दे रहा है, यानी आप दो जिले के लिए अप्लाई फॉर्म को कर सकते हैं। आप पहला जिला कोई भी ले लें, फिर उसके बाद से आप दो जिले के लिए मतलब अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप अच्छे से पूरा अपना एड्रेस भर के यहाँ पे दो डिस्ट्रिक्ट अपना नाम सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद से यहाँ पे यहाँ पे टिक अप मार्क करके यहाँ पे सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ देखिए पर्सनल डिटेल भी यहाँ पे ग्रीन हो गया। इसके बाद आगे आपको क्वालिफिकेशन, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और इसकी सारी डिटेल हमको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की फिलअप करनी है। यहाँ मैट्रिक का बोर्ड यूनिवर्सिटी जो भी नाम होगा डालेंगे। यहाँ पे स्टेट चूज कर लेंगे किस स्टेट से आपने मैट्रिक पास किया है और यहाँ पे पासिंग ईयर आपसे पूछा जाएगा, पासिंग ईयर डालेंगे। उसके बाद से आपको दे रहा है full mark excluding extra subject. दोस्तों यहाँ एक्सक्लूडिंग का मतलब ये हुआ कि जो आपका एक्स्ट्रा सब्जेक्ट आप जैसे होता है उसको छोड़ के इसको यहाँ पे डालना है और यहाँ पे परसेंटेज के कितना मार्क प्राप्त किए हैं वो डाल देना है और यहाँ पे परसेंटेज ऑटोमेटिक आ जाएगा। वैसे यहाँ इंटरमीडिएट का डालेंगे, यहाँ पे स्टेट डालेंगे किस स्टेट से पास किए हैं आप दसवीं या बारहवीं। उसके बाद से यहाँ पे कौन से सब्जेक्ट है यहाँ पे आपका बारहवीं में science, art, commerce, agriculture other. यहाँ पे वैसे यहाँ पे पासिंग ईयर पूछेगा, यहाँ पे आपको फुल मार्क पूछेगा और यहाँ पे ऑब्टेंट मार्क यानी आपने कितना प्राप्त किया परसेंटेज ऑटोमेटिक आएगा। वैसे ही ग्रेजुएशन का आप डाल लेंगे। आप सारी डिटेल डालने के बाद से आपको वहाँ पे सी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। चलिए मैं फटाफट से सारी डिटेल फिल कर लेता हूँ। क्वेश्चन दोस्तों देखिए मैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन भी डाल दिया। यहाँ पे देखिए मेरा ग्रीन हो गया। अब मेरे को यहाँ पे क्या करना है, एक्सपीरियंस डालना है। इस वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे, आपका जो भी एक्सपीरियंस देखिए यहाँ डिटेल का पॉपअप ओपन होगा। ऑर्गेनाइजेशन नाम यानी आप कहाँ पे वर्क किए हैं, किस पद पे काम किए हैं, डिजिग्नेशन यहाँ पे डालना है और कब से कब तक इसमें डाल देना है। नेचर ऑफ जॉब डाल देना है कि किस प्रकार का जॉब था आपका। और यहाँ पे अकाउंटेंट का फॉर्म भर रहा हूँ। फिर दोस्तों तो देखिए यहाँ पे एरिया ऑफ एक्सपीरियंस यानी अकाउंट का ही चाहिए। यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन टाइप दे रहा है कि गवर्नमेंट है, सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट है, जो भी है तो यहाँ पे आप डाल देंगे। अगर एक से ज़्यादा आपका एक्सपीरियंस है तो यहाँ पे दिया हुआ है प्लस मोर एक्सपीरियंस, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। एक और ऐसा पॉपअप ओपन होगा तो आप जो भी होगा आप डाल लेंगे। डालने के बाद से सारी डिटेल आपको सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट स्टेप में दोस्तों आपको फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने के लिए बोला जाएगा। यहाँ पे आप फोटो वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए फोटो के लिए डायमेंशन भी दिया गया है, दो सौ इंटू दो सौ तीस पिक्सल में आपका इमेज होना चाहिए और पचास के बी से कम होना चाहिए। तो आप इस पर चूज फाइल पे क्लिक करेंगे। आप जहाँ भी अपना फ़ोटो रखे होंगे वहाँ से आप क्लिक करके फ़ोटो अपना ले लेंगे। फ़ोटो लेने के बाद से दोस्तों आप जहाँ भी फ़ोटो रखेंगे वहाँ से फ़ोटो आप ले लेंगे या उसके बाद से अपलोड फ़ोटो वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपका फ़ोटो अपलोड हो जाएगा। देखिए दोस्तों मेरा फ़ोटो अपलोड हो गया। वैसे ही सिग्नेचर का भी यहाँ पे डायमेंशन दिया गया है एक सौ चालीस इंटू साठ पिक्सल में और बीस के बी से कम सिग्नेचर आपका होना चाहिए। आप ऐसे लेंगे और यहाँ पे अपलोड सिग्नेचर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो आपका सिग्नेचर भी अपलोड हो जाएगा। देखिए सिग्नेचर भी यहाँ पे अपलोड हो गया। इसके बाद से आपको क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं होम का ऑप्शन दिया है, होम वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। आप क्लिक करेंगे, देखिए मेरे सारे यहाँ पे basic information, personal detail, educational qualification, experience, photo, signature सारे मेरा ग्रीन हो गया। आपको सिक्स नंबर पे आप क्या करना है, फाइनलाइज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। फाइनलाइज वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं दोस्तों ऐसा इंटरफेस आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पे आप सबसे पहले आप फाइनल सबमिट करने से पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दिया है प्रिंट एप्लीकेशन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। ऐसे ही इंटरफेस आपके सामने ड्राफ्ट कॉपी आएगा। इसमें आप अच्छे से सारी चीज़ों को मिला लेंगे कि सारी चीज़ आपने एड्रेस, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस वगैरह अच्छे से फिल किया है कि नहीं। सारी चीज़ अगर सब कुछ ओके है देन आप क्या करेंगे, टिक अप मार्क करके और फाइनल सबमिट वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद से पूछेगा are you sure to सबमिट फाइनली क्या फॉर्म फिलअप करने के मतलब सबमिट करने के लिए श्योर हैं, तो आप श्योर हैं तो यस करेंगे। और देखिए प्लीज अपलोड मैट्रिक सर्टिफिकेट आप बोल दोस्तों, उसके बाद से आप जैसे ही सबमिट क्लिक करेंगे तो आप देखिए यहाँ पे आपको जितने भी सर्टिफिकेट आप जिस भी पद के लिए अप्लाई किए थे वो सारे चीज़ ओपन हो जाएंगे। इसके बाद से आपको यहाँ पे बोला जाए एक मैट्रिक के सर्टिफिकेट, यहाँ बारहवीं का, यहाँ पे अपलोड ग्रेजुएशन के सर्टिफिकेट और यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएट अगर आप पीजी हैं तो आप अपने क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग जो भी आप पदनाम लिए होंगे उसके हिसाब से भरेंगे। और यहाँ पे एक्सपीरियंस का सर्टिफिकेट भरना है और यहाँ पे कंप्यूटर का जो है सर्टिफिकेट लोड कर देना है। और यहाँ पे अगर आप बिहार के निवासी हैं, अगर आप आरक्षण का लाभ लेना चाहते हैं तो आप S C, S T, O B C, E B C category से हैं तो आप यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट लोड करेंगे। अगर आप ऐसे ही सारी चीज़ एक एक करके आप लोड कर लेंगे। चलिए मैं फटाफट से आपको लोड कर लेता हूँ। लोड करने के बाद से दोस्तों क्या करेंगे, आप यहाँ भी रखेंगे, ओपन करेंगे, सारी चीज़ बारह बारी से ओपन कर लेंगे। उसके बाद से आपको यहाँ पे सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। दोस्तों फाइनल सबमिट करते ही ऐसा इंटरफेस आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने वाला आ जाएगा। डॉक्यूमेंट अपलोड करने में दोस्तों यहाँ पे देखिए साइज दिया हुआ है कि आपको ईच डॉक्यूमेंट मतलब जो आपको जो है सर्टिफिकेट जो है दसवीं का बारहवीं का जो भी सर्टिफिकेट वो चार सौ के बी से कम होना चाहिए और पीडीएफ में होना चाहिए। तो आप एक एक करके यहाँ से सारे को चूज करेंगे और यहाँ पे लोड करेंगे। लोड करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे सी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। देखिए दोस्तों सबमिट करते ही मेरा सारा डॉक्यूमेंट अपलोड हो गया। आप यहाँ पे व्यू अपलोड फाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करके देख भी सकते हैं। अगर आपको लगता है कि कोई मिस्टेक से दूसरा अपलोड हो गया सर्टिफिकेट दूसरे जगह पे, तो आप रिमूव करके फिर दोबारा से उसको अपलोड कर सकते हैं। यहाँ अपलोड देखिए नीचे मेरा सक्सेसफुल हो गया। उसके बाद से फिर आपको यहाँ पे होम वाले ऑप्शन पे आना है। होम वाले ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे, देखिए दोस्तों मैं सबमिट करते ही देखिए मेरा फॉर्म फिलअप हो गया, हम सक्सेसफुल हो गया। मेरा यहाँ पे एप्लीकेशन आईडी आप देख सकते हैं जनरेट हो गया। अब इसको क्या करेंगे, सिंपली आप प्रिंट आउट करके हार्ड कॉपी अपने पास रख लेंगे। दोस्तों आपको ये जानकारी हमको आपको कैसे लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि मैं जॉब से रिलेटेड वीडियो बना आपके लिए बनाते रहता हूं, जिसका notification सबसे पहले आपको पहुंचती रहे। सो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।